नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे INDIA POWER CORPORATION LTD के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे जो है निवेश करना चाहिए नहीं, और जो इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का जो है सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको क्लियर कर देंगे। इस शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करें, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट करें, वो भी क्लियर कर देंगे। तो गाइज, अगर आप जो है इस शेयर में निवेशक है, निवेश करने की सोच रहे हैं, तो वीडियो जो एंड तक जरूर देखेगा, पूरा हम आपको जो है guys A to Z clear कर देंगे। तो चलिए स्टॉक का जो है टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं। तो गाइज, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे INDIA POWER CORPORATION LTD के बारे में। शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, फाइनेंशियल जो है वो क्या इंडिकेट करें, और यहाँ पे जो है क्या मोमेंटम बन रहा है। तो आप देख सकते हैं फ्राइडे को जो इसमें एक परसेंट से ज़्यादा की गिरावट हुई, पिछले एक हफ्ते में जो है चार परसेंट की जो है तेज़ी बनी थी, पिछले एक महीने में तकरीबन चार परसेंट की गिरावट, पिछले एक साल में जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कंसोलिडेशन फेज और एक जो है रेंज बाउंड मोमेंटम हमें जो है देखने को मिला, और कोई भी खास तेज़ी या कोई भी खास रैली यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिली है। पिछले पाँच साल में आप देख सकते हैं स्टॉक जो है एक ही जगह जो है फंसा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कंपनी के फंडामेंटल्स हैं वो भी जो है कुछ जो है मार्केट कैप कंपनी की ठीक है, पी रेशो थोड़ा ओवर वैल्यूड है as compare to industry P, return on equity भी काफ़ी ख़राब है और अर्निंग पर शेयर भी जो है काफ़ी ख़राब, इसने ख-, कोई खास रिटर्न बना के नहीं दिए है, डिविडेंड यील्ड वगैरह भी उतनी कोई खास नहीं है। बाकी फाइनेंशियल्स के बारे में बात करें तो रेवेन्यू ग्रोथ कंपनी की ठीक है, प्रॉफिट मार्जिन जो है कंपनी के इस क्वार्टर में थोड़े गिरे as compare to March quarter, और नेटवर्थ जो है कंपनी की उसमें भी एक गिरावट हमें देखने को मिली है। बाकी शेयर होल्डिंग के बारे में बात करें तो प्रमोटर के वहाँ जो है सबसे ज़्यादा शेयर होल्डिंग है एज़ कंपेयर टू रिटेल और अदर इंस्टीट्यूट्स। तो मैं आपको यही राय दूँगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, आप जो है अ, जो INDIA POWER CORPORATION है उसमें जो है बैठ सकते हैं गाइज। इसका जो नेट प्रॉफिट है पिछले जो रहा है जून क्वार्टर का, उसमें वृद्धि हमें देखने को मिली, जो एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और ऊपर से इन्हें जो है क्या बोलते हैं ऑर्डर भी मिल रहे हैं थर्मल एनर्जी स्टोरेज सिस्टम वगैरह के, और जो है काफ़ी जो है प्रेस्टीजियस ऑर्डर जो इन्हें मिल रहे हैं। तो मुझे लगता है आने वाले टाइम में इसमें आपको जो है तेज़ी देखने को मिलेगी। सत्ताईस सितंबर की आपने इसमें जो है याद रखनी है गाइज डेट, क्योंकि एजीएम मीटिंग है, ये अपने फर्दर जो प्लान है उन्हें जो है आपको जो है अनाउंस करके देंगे और बताएँगे कि इनके आने वाले टाइम के क्या जो है फ्यूचर गोल्स और फ्यूचर पर्सपेक्टिव है। बुक क्लोजर जो है कंपनी की सत्ताईस को है, वहाँ भी जो है क्लोजर ऑफ अकाउंट्स है उसी दिन, और ट्वेंटी नाइन को ये आपको आपका डिविडेंड भी दे देंगे। पाँच पैसे का डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस किया है, जो पाँच परसेंट बनता है तो मैं आपको यही राय दूँगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी इस शेयर में जो आप लोग बैठ सकते हैं कंपनी में जो है मुझे लगता है तकरीबन बाईस तेईस रुपये के टारगेट देखने को मिलेंगे, सतारह रुपये का यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके चलिए। तो आपने जो है सताईस सितंबर का ध्यान रखना है उस दिन एजीएम मीटिंग है, उस दिन जो है कंपनी अपने फर्दर प्लान वगैरह जो है डिस्कशन करके आपको समझाएगी और बताएगी कि आपको इस शेयर में क्या करना चाहिए। बाकी अभी तो यहाँ पे जो चार्ट सेटअप है वो थोड़ा वीक बन रहा है, थोड़ा कंसोलिडेशन फेज और थोड़ा वीक ट्रेंड जो है हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है और यहाँ पे उतने कोई मुझे नहीं लगता अभी ज़्यादा स्पाइक देखने को मिलेगा। धीरे धीरे जो स्टॉक अपने टारगेट अचीव करेगा और धीरे धीरे यहाँ पे आपको जो है टारगेट देखने को मिलेंगे। तो गाइज बाकी कोई भी अपडेट आता है।